एक बर फिर से रिपीट कर रहे हैं Lesson 8 का नेम है The Food We Eat इसके वर्ड मिनिंग है फार्मर किसान इनफ काफिया परियाप्त शोर्टेज कमी प्रोपरली अच्छी तरह स्पोईल्ड बिगडा हुआ फ्लड बाड ड्रफ सूखा फेमिन अकाल सेचुरेशन परिबोनता अवलेबल अपलब्द रिलिजन धार्म कल्चर संस्कृती हैबिट आदत Next हमने क्या था Pesticides की नाशक Protect रक्षा करना Fertilizers उर्वरक शोल मिट्टी Fertile उचाओ Natural Fertilizer स्क्राकर्थिक उर्वरक Artificial Fertilizer क्रेत्रिम उर्वरक डिग गड़ा करना कैनल नहर लैक्स जीले फिल्ट्स खेत क्रोप अनास अग्रिकल्चर किर्षी इरिगेशन सिचाईद अब इसके Question-Answer रिवाइस करने जा रहे हैं Question first जो डेरी फार्मर होते हैं वो कौन होते हैं जो गाय और बैस रखते हैं किसके लिए मिल्क के लिए तो अनसर होगा इसका डेरी फार्मर्स रियर काउस एंड बैफेलोज फोर मिल्क Question second था Which factors are favorable for cultivation Cultivision के क्या बताने थे favorable factor answer है Our country has favorable climate for fertile soil to grow good yield of crops good quality seeds good quality seeds modern farm machinery good irrigation facilities and proper fertilizers make a good yield of crops क्या है answer second जो हमारा देस है उसकी जल्वायू कैसी है उसकी जल्वायू और मिटी क्या है उपजाओ है इससे क्या होती है अने जो अनाज है उसकी अच्छी उपजे होती है कैसे क्योंकि good quality of seeds डालने से modern farm machinery का यूज करके और अच्छी सिचाई उपलब्द करवा के और उचित रूप में क्या होना चीए उर्वरक इसलिए एक क्या बनाता है make a good yield of crops कुशन थर्ड है हमारा कुशन थर्ड में क्या बताना है क्या है आंसर water is sprinkled on crops by sprinklers जो पाणी है वो sprinkler के द्वारक दिया जाए अनाज में, घितों में, फसलों में तो क्या है उसको क्या करते हम sprinkler irrigation some farmers irrigate their land with water from open tanks, wells, canals or water bodies like lakes and bond कुछ किसान क्या है कैसे सिचाई करते है दर्थी पर पाने की सिचाई जो खुले टैंक, खुए, नहर या कोई water का साफदन हो पर मुख जैसे जीले, तालाब इन से क्या है वो पानी देते है या जीलो से खड़ा खोते हुए अपने खितों तक लेकर आते हैं जिससे पानी दिया जाता है क्वेशन थाड है हमारा क्या था क्वेशन थाड वट इस परिंकलर इरिगेशंट अंसर वट वट वाटर इस परिंकलर उन ग्रोप्स बाई स्प्रिंकलर Some farmers irrigate their land with water from open tanks, wells, canals or water bodies like lakes and bonds. They dig channels from the canal or lakes to their fields. जो लोग है वो अलग-अलग परकार के बोजन खाते हैं Food habits of people depend upon the region where they stay Availability of food type, beliefs, custom, religion and culture Like people of Rajasthan love to eat dalbati, churma तो क्या बताए इसमें कि लोग है अलग-अलग परकार के खाना-खाना पसंद करते हैं जो खाना-खाने की आदत होते हैं लोगों कि वो किस पर नेबर होती है जहां वो रह रह रहे हैं जो छेतर में, जिस छेतर में वो रह रहे हैं क्या-क्या food उपलब्द है उनकी धर्म, विश्वास और उनकी संस्कृति पर ये depend करता है तो different kinds of food क्या है, people खाते हैं फिर क्या बताया जैसे, like, people of Rajasthan love to eat दाल बाटी चूर्मा जैसे Rajasthan के लोग क्या खाना पसंद करते हैं, दाल बाटी चूर्मा और Punjab के लोग क्या खाना पसंद करते हैं, मक्के की रोटी, सरसोदा, साग नेक्स्ट है हमारा कौशन फिफ्ट है जो बोजन की कमी है कैसे और क्यों होती है, कों करता है, क्या है अकाल पर जाता है, तब क्यों होता है, बोजन की कमी होती है एक कंडिशन वैन पीपल दू नोट गेट फूड तो इट फूर एलोंग पेड ओफ टाइम वह स्थित्ती जब क्या है लोगों को लंबे समय तक भोजन ना मिल पाए देर केन भी मैनि रीजेन्स फोर्ड़ा ओफ फूड इसके बहुजन की कमी के बहुत सारे कारण हो सकते हैं लाइक नैचुरल कलिमटेज क्या है प्राकर्तिक आपदाएं इसिज कलिमटेज लाइक डर पलड एक्षॉ जे प्राकर्तिक आपदाएं कों से हो सकती हैं बाड आना, सुखा पड़ना, इत्याब्धी. Result in the shortage of food. बोजन की कमी के ये कारण है. Food gets spoiled when it is not stored properly. बोजन क्या है? खराब हो जाता है. जब जब इसको अच्छी तरह से store नहीं क्या जाता. Hence, it again leads to it shortage. इसलिए ये क्या है? ये भी भोजन की कमी कारण बनता है. So, question 5th में हमने क्या पड़ा है? Question 5th था, Who is food shortage? How does it occur? Your answer है, Acute shortage of food leads to famine, a condition when people do not get food to eat for a long period of time. There can be many regions for the shortage of food like natural calumpties. These calumpties like drought, flood, etc. result in the shortage of food. Food gets spoiled when it is not stored properly. Hence, it again leads to its shortage. ये क्या था हमारा question? 5th Lesson के question and answer और word meaning हो चुके हैं. आज हमने जो किया है, वो एक पर दोबारा से रिपीट कर रहे हैं. वर्ड मीनिंग थे Pesticides means कीटनाशक, प्रोटेक्ट, रक्षा करना, फर्टिलाइजर्स, उर्वरक, शोयल, मिक्टी, फर्टाइल, उप्जावू, नेचरल फर्टिलाइजर्स, प्राकर्तिक उर्वरक, आर्टिशल फर्टिलाइजर, किर्ट्रिमूर्वरक, डिग, गड़्डा करना, कनल्स, नेरे, लेक्स, जीले, फिल्स, खेट, क्रोप, अनाज, अगरिकल्चर, किर्शी, इरिगेशन, सिचाईज, फर्मर किशान, इनफ काफिया परियाप्त, शोटेज कमी, प्रोपरली अच्छी तरस, पॉल्ड बिग्डवा, फ्लड बाड, रफ सुखा, फेमिन अकाल, सचुरेशन परिपुन्त, अवलेबल उपलाफ, रिलिजिन, धार्म, कल्जर, सांस्कृत, और कुष्यन अंसर था इसके, वो आर्डेरी फार्मर्स, अंसर था, डेरी फार्मर्स, रियर, काव और बाफरलो, फोर, मिल्क, कुष्यन अंसर था, और कौंट्री हाज और कॉट्री फार्मर्स, अंसर था, बूडर्यर्शन अंसर था, और कॉट्वर्टिलिजर में अंसर था, अंसर था, वाट इस प्रिंखलर इरिगेशन अंसर है बाट इस प्रिंखल और नो प्रिंखलर स्वर्मर इरिगेट देयर लेंड विद वाटर फोम अपन Tanks, wells, canals or water bodies like lakes and bonds. They dig channels from the canal or lakes to their fields. Question 4. Why do people eat different kinds of food? Answer 5. People eat different kinds of food. Food habits of people depend upon the region where they stay. The availability of food type, beliefs, customs, religion and culture. Like people of Rajasthan love to eat dalbati, churma. Question 5. Who is food shortage? How does it occur? Answer Acute shortage of food leads to famine, a condition when people do not get food to eat for a long period of time. There can be many regions for the shortage of food like natural calamities. These calamities like drought, flood, etc. result in the shortage of food. Food gets spilled when it gets spilled. Hence, it again leads to its shortage. This is what our question and answer. Next class, we will start the next lesson. Next lesson, we will start the next lesson. Today's class, we will start the lesson of word meaning and its question and answer. Wednesday, we will start the last lesson. झाल झाल